गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का Examkiबात यूट्यूब चैनल पर। आज है 10 दिसंबर 2020 और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 10 दिसंबर 2020 से जुड़े करंट अफेयर के Important Questions. साथ ही आज का हमारा एक important topic doctor Rajendra Prasad. Doctor Rajendra Prasad से जुड़े जो भी Important क्वेश्चन बनते हैं वो हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही आज के वीडियो के अंत में आप सभी के लिए एक छोटा सा टेस्ट है जिसमें कुल चार प्रश्न होंगे। आप सभी को उन चार क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं। चारों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है तो इनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। साथ ही आज के वीडियो में जितने भी Important Facts आए उन्हें आपको नोट जरूर कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें कल के टेस्ट की। कल के टेस्ट का पहला प्रश्न था, कलिंग युद्ध के पश्चात अशोक ने किस नीति को अपनाया था? तो आपको याद रखना है कलिंग का युद्ध हुआ था दो सौ इकसठ ईसा पूर्व। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व कलिंग का युद्ध हुआ था अशोक और कलिंग के राजा नंदराज के मध्य। ठीक है दोस्तों, तो इस युद्ध में उसने युद्ध नीति को अपनाया था। ठीक है दोस्तों, तो जो है अशोक ने युद्ध नीति को छोड़कर कलिंग के युद्ध के पश्चात धम्म नीति को अपनाया। ठीक है दोस्तों, उसने युद्ध नीति को छोड़ दिया था और उसके पश्चात उसने धम्म नीति को अपनाया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है कि कलिंग युद्ध के पश्चात अशोक ने धम्म नीति को अपनाया था। साथ ही बात करें तो अशोक जो था ये मौर्य वंश का तीसरा शासक था। सबसे पहला शासक और संस्थापक था चंद्रगुप्त मौर्य, उसके बाद आया था बिंदुसार और बिंदुसार का पुत्र था अशोक। तो अशोक जो था ये मौर्य वंश का तीसरा शासक हुआ। ठीक है दोस्तों, जो कि 269 ईसा पूर्व यानी कि दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में शासक बना था और आठ वर्ष के पश्चात इसने दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग का युद्ध लड़ा और इस युद्ध के पश्चात इसने धम्म नीति को अपनाया था। धम्म नीति जो है ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। हमने एक और चीज़ पढ़ी थी कि जो बौद्ध धर्म है इसमें तीन रत्न होते हैं, त्रिरत्न। पहला तो होता है बुद्ध। बौद्ध धर्म के तीन रत्न में पहला है बुद्ध, दूसरा है धम्म और तीसरा है संघ। ठीक है दोस्तों, आपको याद रखने अगर क्वेश्चन आ जाए कि बौद्ध धर्म के कितने रत्न हैं तो तीन रत्न हैं, बुद्ध, धम्म और संघ। तीनों इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर दो था, दीवान ए खैरान विभाग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? दीवान ए खैरान जो था ये एक प्रकार का दान विभाग था। ठीक है दोस्तों, उस समय के शासक जो थे वो दान देते थे, उसके लिए एक विभाग का गठन किया गया था जिसका नाम था दान विभाग और इसका नाम रखा गया था दीवान ए खैरान। और इसका संस्थापक कौन था? इसका संस्थापक था फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक जो था ये तुगलक वंश का तीसरा शासक था। तुगलक वंश का तीसरा शासक हुआ था। पहला शासक था गयासुद्दीन तुगलक जिसका नाम था गाजी मलिक। ठीक है दोस्तों, तुगलक वंश का पहला शासक हुआ था गयासुद्दीन तुगलक जिसका नाम था गाजी मलिक, दूसरा था मोहम्मद बिन तुगलक और तीसरा हुआ था फिरोज शाह तुगलक और इसी के द्वारा दीवान खैरान विभाग की स्थापना की गई थी। बात करें इसके पिता यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक की, तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय में सन तेरह सौ तैंतीस में इब्न बतूता भारत आया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि इब्न बतूता किसके समय काल में भारत आया था, तो वो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था तेरह सौ तैंतीस में, जो कि मोरक्को का यात्री था। मोरक्को का यात्री इब्न बतूता तेरह सौ तैंतीस में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था और उसने एक पुस्तक लिखी थी उसकी यात्रा वृत्तांत जिसका नाम है रेहला। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखने की रेहला पुस्तक का लेखक था इब्न बतूता, जो कि मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में सन तेरह सौ तैंतीस में भारत आया था। तो आपको ये Important Facts याद रखने हैं।
क्वेश्चन नंबर तीन है, श्री संप्रदाय मत के संस्थापक कौन थे? तो श्री संप्रदाय मत के संस्थापक थे रामानुज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है कि रामानुज जो थे ये श्री संप्रदाय मत के संस्थापक थे। क्वेश्चन नंबर चार था, भारतीय पुनर्जागरण का जनक किन्हें कहा जाता है? तो भारतीय पुनर्जागरण के जनक माने जाते हैं राजा राममोहन राय। ठीक है दोस्तों, इन्हें आधुनिक भारत का भी जनक माना जाता है। आधुनिक भारत का जनक कहें या भारतीय पुनर्जागरण का जनक, इन दोनों का आंसर है राजा राममोहन राय। राजा राममोहन राय जी थे, इन्हें भारतीय पुनर्जागरण का जनक माना जाता है। इनसे जुड़े आपको दो तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर जो आपको याद रखने हैं। सबसे पहला यह था कि अट्ठारह सौ पंद्रह में इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की थी। अगर क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में कि आत्मीय सभा की स्थापना कब की गई, तो अठारह सौ पंद्रह में की गई थी। और किसके द्वारा की गई थी? तो राजा राममोहन राय जी के द्वारा की गई थी। दूसरा इन्होंने किया था अठारह सौ अट्ठाईस में, अठारह सौ अट्ठाईस में इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत बार एग्जाम आया हुआ कि ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे, तो ब्रह्म समाज के संस्थापक थे राजा राममोहन राय। जो अठारह सौ पंद्रह में इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की, उसी के स्थान पर अठारह सौ अट्ठाईस में इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। ठीक है दोस्तों, जिनमें इनके साथ शामिल थे एक थे देवेंद्र नाथ टैगोर। तो इन दोनों ने मिलकर जो है ब्रह्म समाज की स्थापना की थी अठारह सौ अट्ठाईस में। और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं कि राजा राममोहन राय जी हैं, इन्हें राजा की उपाधि किसने दी थी? तो उस समय मुगल वंश का शासक था अकबर द्वितीय। अकबर द्वितीय के द्वारा इन्हें जो है राजा की उपाधि दी गई थी। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि अकबर द्वितीय के द्वारा इन्हें राजा की उपाधि दी गई थी और अकबर द्वितीय ने ही इन्हें अपनी पेंशन बढ़ाने के लिए इंग्लैंड भेजा था, जहां पर इनकी मृत्यु हो गई थी। तो आपको ये सभी Important Facts याद रखने हैं। एक बार फिर से बता देता हूँ, भारतीय पुनर्जागरण का जनक राजा राममोहन राय जी, अठारह सौ पंद्रह में इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की थी, जिसके स्थान पर फिर अठारह सौ अट्ठाईस में इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की। इन्हें राजा की उपाधि दी थी अकबर द्वितीय ने। ठीक है दोस्तों, और उन्होंने अपनी पेंशन बढ़ाने के लिए राजा राममोहन राय जी को इंग्लैंड भेजा था। उस समय जो मुगल वंश के शासक होते थे उन्हें पेंशन मिलती थी अंग्रेजों की तरफ से। ठीक है दोस्तों, तो उन वो पेंशन बढ़ाने के लिए राजा राममोहन राय जी को अकबर द्वितीय ने जो है इंग्लैंड भेजा था। क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है कि अकबर द्वितीय ने अपनी पेंशन बढ़ाने के लिए किन्हें इंग्लैंड भेजा था, तो राजा राममोहन राय को भेजा था और राजा की उपाधि भी अकबर द्वितीय ने दी थी। सभी Important Facts बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और आपको याद रखने हैं। तो ये थे कल के टेस्ट के चारों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इनसे जुड़े Important Facts भी आप याद रखिएगा। अब चलते हैं आज के हमारे टॉपिक पर। आज हम पढ़ने वाले थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में। इनसे जुड़े जो भी Important Questions बनते हैं वो हम आज की वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले अगर बात करें तो इनका जन्म हुआ था 3 दिसंबर अट्ठारह सौ चौरासी को। इनकी मृत्यु हुई थी 28 फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को। ये इनका था, ठीक है दोस्तों, इनका जन्म और मृत्यु का समय था, यानी कि तारीख थी। ठीक है दोस्तों, अब सबसे पहला क्वेश्चन बनता है कि संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। जब संविधान सभा का गठन किया गया तब उसका स्थायी अध्यक्ष किन्हें बनाया गया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। वही अगर बात करें अस्थायी अध्यक्ष किन्हें बनाया था, तो अस्थायी अध्यक्ष बने थे सच्चिदानंद सिन्हा। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो थे इन्हें अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था और स्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इसके बाद एक और क्वेश्चन बनता है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन बने? तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति उन्नीस सौ पचास से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक रहे थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
एक और क्वेश्चन बनता है कि सबसे अधिक समय तक राष्ट्रपति कौन रहे हैं या किनका कार्यकाल राष्ट्रपति के तौर पर सबसे लंबा है? तो आपको याद रखना है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे ये सबसे अधिक समय तक 12 वर्षों तक भारत के राष्ट्रपति रहे थे, 1950 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक। क्वेश्चन एक और आता है कि दो कार्यकाल रखने वाले राष्ट्रपति कौन थे, यानी कि वे जो वे राष्ट्रपति जिन्होंने कि दो कार्यकाल रखे थे, तो वे थे doctor Rajendra Prasad. Important question है और आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन बनता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया? तो जब इन्होंने उन्नीस सौ बासठ में ये राष्ट्रपति के पद से इन्होंने इस्तीफा दिया था, उसके पश्चात जो है भारत रत्न से सम्मानित किया गया था इन्हें उन्नीस सौ बासठ में। आपको याद रखना है कि उन्नीस सौ बासठ में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। ये है कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब बात करते हैं इनकी प्रमुख पुस्तक के बारे में। इनके द्वारा कुछ पुस्तकें लिखी गई थी जो इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आती है भारतीय संस्कृति व खादी का अर्थशास्त्र। क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाए कि भारतीय संस्कृति व खादी का अर्थशास्त्र पुस्तक किनके द्वारा लिखी गई थी? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा लिखी गई थी। इंडिया डिवाइडेड सबसे इंपॉर्टेंट पुस्तक है इंडिया डिवाइडेड। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन थे, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला है गांधी की देन। ठीक है दोस्तों, महात्मा गांधी जी के इन्होंने जो है चरित्र पे लिखी है गांधी की देन, तो ये है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की पुस्तक। इसके बाद इंपॉर्टेंट आती है सत्याग्रह एट चंपारण। आप जानते हैं चंपारण में जो है सत्याग्रह हुआ था। ठीक है दोस्तों, तो सत्याग्रह एट चंपारण ये जो पुस्तक है ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा लिखी गई है। तो आपको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से जुड़े ये सभी Important Facts याद रखने। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे, भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, सबसे अधिक कार्यकाल रखने वाले राष्ट्रपति, भारत रत्न से सम्मानित उन्नीस सौ बासठ में। प्रमुख पुस्तकें हैं भारतीय संस्कृति व खादी का अर्थशास्त्र, इंडिया डिवाइडेड सबसे इंपॉर्टेंट, गांधी की देन और सत्याग्रह एट चंपारण। ये सभी Important Facts बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है जो एग्जाम में पूछे गए हैं, आपको ये सभी याद रखने हैं। साथ ही इन्हें आप नोट ज़रूर कर लीजिएगा। चलते हैं आज के पहले प्रश्न पर। आज का हमारा पहला प्रश्न है, फोर्ब्स की ओर से जारी सौ पावरफुल वुमेन लिस्ट में, ठीक है दोस्तों, किस महिला को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो हाल ही में फोर्ब्स की ओर से एक लिस्ट जारी की गई है जिसमें कि विश्व की सौ सबसे ताकतवर महिलाओं की लिस्ट है। इसमें पहले स्थान पर रही है जर्मनी की chancellor Angela Merkel. Important question है और आने वाले एग्जाम में जो भी क्वेश्चन जो एग्जाम आएगा उसमें क्वेश्चन जरूर देखा जाएगा। तो आपको याद रखना है कि हाल ही में फोर्ब्स की ओर से जारी सौ पावरफुल वुमेन लिस्ट में एंजेला मर्केल जो कि जर्मनी की चांसलर है, इन्हें पहला स्थान प्राप्त हुआ है। आपको याद रखना है, Important Questions है। क्वेश्चन नंबर दो है, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने यानी भारत के केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने नई बैग पॉलिसी जारी की है जिसमें बैग का भार कितने किलोग्राम से अधिक नहीं होगा। जो छोटे बच्चे होते हैं, छोटे स्कूली बच्चे, उनके लिए जो है एक पॉलिसी जारी की गई है जिसमें कि उनका जो बैग का भार होता है वो पाँच किलो से ज़्यादा नहीं हो सकता है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के द्वारा नई बैग पॉलिसी में जो है बात लिखी गई है कि जो बच्चों के बैग होंगे वो पाँच किलो से अधिक भार के नहीं होंगे। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है।
क्वेश्चन नंबर तीन है, विश्व की सौ सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची में भारत में कौन शीर्ष पर रही है? अभी हमने पढ़ा कि फोर्ब्स की ओर से जारी की गई है सौ सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची, जिसमें कि पहले स्थान पर रही है जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल। वही अगर बात करें तो इस लिस्ट में जो भारतीय हैं उनमें कौन शीर्ष पर रही है, तो आपको याद रखना है इनमें शीर्ष पर रही है निर्मला सीतारमन। अगर बात करें तो निर्मला सीतारमन को इन सौ महिलाओं की सूची में इकतालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आने वाले एग्जाम के लिए, आपको याद रखना है। जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि सौ सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची में पहले स्थान पर कौन है, एंजेला मर्केल। उसी प्रकार सबसे इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन बन सकता है कि निर्मला सीतारमन सौ सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची में कौन से स्थान पर रही है, तो इकतालीसवें स्थान पर रही है। भारत की कुल चार महिलाओं को इसमें स्थान प्राप्त हुआ है। भारत देश की कुल चार महिलाओं को इसमें स्थान प्राप्त हुआ है। निर्मला सीतारमन रही है इकतालीसवें स्थान पर। इसके बाद आता है रोशनी नाडर मल्होत्रा, ये रही है पचपनवें स्थान पर। किरण मजूमदार शो, ये रही है सिक्सटी एट यानी कि अड़सठवें स्थान पर। और रेणुका जगतियानी ये रही है अट्ठानवें स्थान पर। यानी कि जो टॉप हंड्रेड की जो लिस्ट है इसमें भारत की ये चार महिलाएं हैं और इनकी रैंक भी आपको याद रखनी है। इकतालीसवें स्थान पर है निर्मला सीतारमण जो कि भारत में सबसे शीर्ष पर है। रोशनी नाडर मल्होत्रा है पचपनवें स्थान पर जो कि दूसरे स्थान पर है भारत में। किरण मजुमदार शो है तीसरे स्थान पर जो है अड़सठवीं रैंक के साथ, और रेणुका जगतियानी है अट्ठानवें स्थान पर जो है चौथी रैंक के साथ। सभी इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। आपको पहला याद रखना है इकतालीसवें स्थान पर है। इकतालीसवें स्थान पर है निर्मला सीतारमण। इकतालीस को उल्टा करें तो चौदह आता है और चौदह छोड़ के पचपनवें स्थान पर है रोशनी नाडर मल्होत्रा। इस प्रकार आप याद रख सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आने वाले एग्जाम में इस लिस्ट से जुड़े ये क्वेश्चन देखे जा सकते हैं, तो आपको ये सभी याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, राष्ट्रपति जो बाइडन यानी अमेरिका के नए राष्ट्रपति बने हैं जो कि अब शपथ लेंगे जनवरी में, लेकिन अभी राष्ट्रपति हैं जो बाइडन ने रिटायर्ड जनरल लॉयड ऑस्टिन को, आपका नाम याद रखना है, लॉयड ऑस्टिन को किस पद के लिए चुना है? तो ये जो अमेरिकी सेना है उसके रिटायर्ड जनरल हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे कि भारत के अभी थल सेना प्रमुख होते हैं, उसी प्रकार जो है रिटायर्ड जनरल है लॉयड ऑस्टिन अमेरिका के। तो हाल ही में जो बाइडन ने इन्हें रक्षा मंत्री का पद दिया है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आने वाले एग्जाम में देखा जा सकता है कि अमेरिका के नए रक्षा मंत्री कौन बने हैं। तो हाल ही में जो है इसकी घोषणा की है राष्ट्रपति जो बाइडन ने कि रिटायर्ड जनरल लॉयड ऑस्टिन जो होंगे ये रक्षा मंत्री होंगे। ये पहले अश्वेत रक्षा मंत्री होंगे अमेरिका के। आपको याद रखना है, अमेरिका के पहले अश्वेत रक्षा मंत्री होंगे लॉयड ऑस्टिन। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, W T A player of the year किन्हें चुना गया है? पहले बात करें डब्ल्यू टी ए की, तो डब्ल्यू टी ए का फुल फॉर्म है वुमेन्स टेनिस एसोसिएशन, यानी कि जो महिलाओं के लिए जो टेनिस का एसोसिएशन है उसे कहा जाता है W T A, women's tennis association. और हाल ही में इसकी प्लेयर ऑफ द ईयर किन्हें चुना गया है? तो इसकी प्लेयर ऑफ द ईयर बनी है option number C, Sofia Kenin.
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के लिए आपको याद रखना है कि W T A player of the year किन्हें चुना गया है, तो सोफिया केनिन को चुना गया है और ये आठवीं अमेरिकी है, यानी कि इनसे पहले भी सात अमेरिकी टेनिस खिलाड़ी महिला खिलाड़ियों को W T A player of the year चुना जा चुका है। तो ये सोफिया केनिन जो है ये आठवीं अमेरिकी खिलाड़ी है। आपको ये दोनों Important Facts याद रखने हैं। सबसे पहला तो डब्ल्यू टी ए की फुल फॉर्म है वुमेन्स टेनिस एसोसिएशन और W T A player of the year चुनी गई है सोफिया केनिन जो कि आठवीं अमेरिकी है। आपको ये पूरा याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। साथ ही आपको दो और Important Facts याद रखने हैं। सबसे पहला है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने पेरिस में 2024 में होने वाले खेलों में break dance, skate boarding, sport climbing और सर्फिंग, इन चार खेलों को शामिल किया गया है। ये नए खेल हैं और इन्हें शामिल किया गया है, यानी कि पहले से खेले जाते रहे लेकिन इनको खेल के रूप में जो है ओलंपिक में शामिल किया गया है। अब आपको यहाँ पर एक और Important Facts याद रखना है कि जो ओलंपिक है 2024 में कहाँ होने वाले हैं, तो 2024 के जो ओलंपिक होंगे वो होंगे पेरिस में। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि 2024 में जो ओलंपिक खेल होंगे वो होंगे पेरिस में। ठीक है दोस्तों, पेरिस में होंगे 2024 के ओलंपिक खेल और इसमें जो है break dance, skate boarding, sport climbing और सर्फिंग, इन चार खेलों को शामिल किया गया है। जो 2020 में होने वाले थे, 2020 में ओलंपिक कहाँ होने वाले थे, तो जापान में होने वाले थे, जिन्हें कि अभी स्थगित किया गया था कोरोना महामारी के कारण। अब ये 2021 में होंगे। ठीक है दोस्तों, तो 2021 के ओलंपिक कहाँ होंगे, तो जापान में होंगे और 2024 के जो ओलंपिक होंगे वो होंगे पेरिस में। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। साथ ही इन चारों खेलों के आपको नाम याद रखने कि इन्हें शामिल किया गया है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि निम्न में से किसे खेल के रूप में ओलंपिक में शामिल नहीं किया गया, तो तीन ऑप्शन इसमें से होंगे और एक अलग होगा, तो आपको सही आंसर लगाना है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आने वाले एग्जाम में देखा जा सकता है। अगला है कि फिलिस्तीन भारत टेक्नो पार्क के लिए भारत ने 30 लाख डॉलर का अनुदान किया है। फिलिस्तीन और भारत के मध्य, भारत और फिलिस्तीन जो देश है, इन दोनों के मध्य टेक्नो पार्क के लिए, टेक्नो पार्क यानी टेक्नोलॉजी से जुड़ा है। ठीक है दोस्तों, टेक्नोलॉजी पार्क का एक निर्माण किया जा रहा है फिलिस्तीन और भारत के मध्य। इसमें जो है भारत ने 30 लाख डॉलर का अनुदान किया है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि भारत ने टेक्नो पार्क के लिए किस देश को 30 लाख डॉलर का अनुदान दिया है, तो आपको याद रखना है फिलिस्तीन। फिलिस्तीन और भारत के मध्य टेक्नो पार्क के लिए भारत ने 30 लाख डॉलर का अनुदान किया है। तो ये दोनों Important Facts भी आपको याद रखने इंपॉर्टेंट है, तो आप इन्हें याद रखिएगा। तो ये थे 10 दिसंबर से जुड़े करंट अफेयर के कुछ Important Questions, साथ ही उनसे जुड़े कुछ Important Facts, आपको ये सभी याद रखने हैं। अब चलते हैं हमारे टेस्ट पर। आज के हमारे टेस्ट का पहला प्रश्न है, भूमि की माप के आधार पर लगान निर्धारित करने वाला पहला शासक कौन था? यानी कि भूमि की माप के आधार पर, यानी किसी किसान के पास कितनी भूमि है उसके आधार पर लगान निर्धारित करने वाला पहला शासक कौन था? आपके पास है चार ऑप्शन, तो सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर दो है और सबसे Important Questions है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान यानी कि जो कृषि होती है उसमें नई रिसर्च करने का जो संस्थान है वो निम्न में से किस शहर में स्थित है। क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसका आंसर आप बताइएगा कि भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान का जो है संस्थान कहाँ पर स्थित है।
क्वेश्चन नंबर तीन है, इंडिया विंस फ्रीडम किनके द्वारा लिखित पुस्तक है? आज हमने पढ़ा था इंडिया डिवाइडेड। इंडिया डिवाइडेड पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा लिखी गई थी। ठीक है दोस्तों, तो एक और पुस्तक का नाम आपको जो दिया गया है इंडिया विंस फ्रीडम, आपको बताना है कि निम्न में से इसके लेखक कौन थे। इंपॉर्टेंट है और आपको आंसर देना है। आज के टेस्ट का अंतिम प्रश्न है, नौटंकी किस राज्य का लोक नृत्य है? कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है और लोक नृत्य से जुड़े क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको बताना है नौटंकी जो है ये किस राज्य का लोक नृत्य है। तो ये है आज के टेस्ट के चारों Important क्वेश्चन और इन चारों Important Questions के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये थे 10 दिसंबर से जुड़े करंट अफेयर के Important Questions. साथ ही आज का हमारा टॉपिक थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इनसे जुड़े जो भी Important क्वेश्चन बनते हैं वो आज हमने पढ़े थे, आपको वो सभी याद रखने हैं। साथ ही आज के टेस्ट के चारों Important क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। साथ ही आज के जो वीडियो में जितने भी Important Facts आए थे उन्हें आपको नोट ज़रूर कर लेना है। अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही वे सभी जो आज चैनल पर नए हैं उन्हें वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि आने वाले वीडियो की तुरंत जानकारी आपको मिल सके। Thank you.